तुम ताकतवर हो भारत। फिलिस्तीन ने आखिरकार भारत के सामने क्यों गुहार लगाई है, जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ तुर्की के अर्दोगन और नेतन्याहू सीधे सीधे भिड़ गए हैं। तुर्की ने इजराइल को बता दिया है एक आतंकी देश और परमाणु बम को लेकर भी कई सारी बातें कही है, जिसके बाद नेतन्याहू भी गुस्से में आ गए। जानेंगे इजराइल ने क्या जवाब दिया है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। इजराइल हमास के बीच चल रही जंग को एक महीने से अधिक का समय हो गया है, लेकिन अभी ये थमने का नाम नहीं ले रही है। वहीं इजरायली सेना ने अब ग्राउंड लेवल पर भी हमले तेज कर दिए हैं। इजरायली बल गाजा के सबसे बड़े अस्पताल अल शिफा में दाखिल हो चुकी है, जहां हजारों लोग भर्ती हैं, लेकिन उन्होंने इस अस्पताल के नीचे चल रहे संदिग्ध हमास कमांड सेंटर को कथित तौर पर तबाह कर दिया। वहीं तुर्की के राष्ट्रपति रेजेप तैयब अर्दोगन ने कहा है कि इजराइल एक आतंकवादी राज्य है जो गाजा में युद्ध अपराध कर रहा है और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन कर रहा है। राष्ट्रपति रेजेप तैयब अर्दोगन ने ये बात अपने देश की संसद में सांसदों से कही। वो अपनी इस राय पर कायम है कि हमास एक आतंकवादी संगठन नहीं है। रेजेप तैयब अर्दोगन ने इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू से ये घोषणा करने के लिए कहा कि इजराइल के पास परमाणु बम है या नहीं। उन्होंने कहा कि हमास एक राजनीतिक दल है जिसका चुनाव फिलिस्तीनियों ने किया है। रेजेप तैयब अर्दोगन का ये बयान इजरायली सेना द्वारा गाजा के अल शिफा अस्पताल में प्रवेश करने के बाद आया, जिसके बारे में इजराइल का दावा है कि इस अस्पताल से हमास कमांड सेंटर संचालित होता है। गाजा में अस्पताल के डायरेक्टर का कहना है कि इजरायली टैंक चिकित्सा परिसर के अंदर थे और सैनिक आपातकालीन और सर्जरी विभागों सहित इमारतों में घुस गए। इजरायली सेना ने कहा कि हमास अपने लड़ाकों के लिए अस्पताल को कवर के रूप में इस्तेमाल कर रहा है और उसने घिरे हुए क्षेत्र में सबसे बड़े शिफा अस्पताल में और उसके नीचे अपना मुख्य कमांड सेंटर स्थापित किया है। इससे पहले तैयब अर्दोगन ने इजरायली और फलस्तीनी बलों के बीच तत्काल युद्ध विराम का आह्वान करते हुए कहा कि मुस्लिम देशों को क्षेत्र में अस्थायी शांति सुनिश्चित करने के लिए मिलकर काम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि हमास के खिलाफ इजराइल की जवाबी कार्रवाई का समर्थन करने के लिए पश्चिम की आलोचना करते हुए कहा कि हमास एक आतंकवादी संगठन नहीं है, ये एक मुक्ति समूह है, मुजाहिदीन है, अपनी भूमि और लोगों की रक्षा के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। वैसे आपको बता दें, अर्दोगन ने ये भी कहा कि हम इजराइल को अलग थलग कर देंगे, हम ऐसी स्थिति पैदा कर देंगे कि इजराइल अलग थलग हो जाएगा। पर हाल ऐसा होता हुआ दिख नहीं रहा है। उल्टा ये हो गया कि मैं चाहती हूँ आप नेतन्याहू का ये रिप्लाई सुनिए।
Uh, you know, there are forces that support the terrorists, and one of them is uh, President Erdogan of Turkey, who uh, calls Israel a terrorist state, but actually supports the terrorist state of Hamas, uh, has himself uh, bombed uh, Turkish villages inside uh, Turkey itself. So we're not going to get any.
Netanyahu ने कहा कि मुझे उससे लेक्चर सुनने की ज़रूरत नहीं है, जो खुद एक आतंकवादी है और अपने ही देश में अलग अलग जगहों पर बम वगैरह गिराता रहता है। यहाँ तुर्की और अर्दोगन की एक अलग लड़ाई चलने लगी। वैसे आपको बता दें, स्क्रीन पर एक ट्वीट देखिए। कहा जाता है कि तुर्की का करीब सात बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट होता है इजराइल को और दो बिलियन डॉलर का इंपोर्ट होता है। ऐसे में अभी तक तुर्की ने कथित तौर पर कोई बड़ा कदम नहीं उठाया है। ईरान शुरू से कह रहा है कि सारे संबंधों को तोड़ दो, यहाँ तक कि व्यापारिक संबंधों को भी तोड़ दो, लेकिन अभी तक तुर्की ने ऐसा नहीं किया है। नेतन्याहू ने कहा कि प्रेसिडेंट अर्दोगन आतंकियों का समर्थन करते हैं और तुर्की के अंदर के गांवों में खुद ही हमले करवाते हैं, इसलिए हम लोग उनकी उनका लेक्चर सुनने के लिए यहाँ नहीं आए हुए हैं। जहाँ एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं ये चीज़ें लंबी खींच रही है और जैसे जैसे लंबी खींच रही है वैसे वैसे अमेरिका का टेंशन भी बढ़ रहा है। अमेरिका को एक साथ कई डिप्लोमेसी हैंडल करनी पड़ रही है, इसलिए हैंडल करनी पड़ रही है कि अरब देशों को भी मना कर चलना पड़ रहा है, इसके साथ साथ ईरान को काउंटर करने के लिए तैयार रहना पड़ रहा है। तो बहुत सारी चीजें देखते हुए अमेरिका के जो बाइडेन जो है वो भी कह रहे हैं इस बात को कि इजराइल को आखिरकार एक डेडलाइन पर चलना होगा, एक टाइम पर चलना होगा और इस टाइम पर सारी चीजों को अब समाप्त करना होगा। ऐसा नहीं कि अनवरत आप आराम आराम से चलते रहें और आराम आराम से यहाँ पर एक्शन लेते रहें। वैसे आपको बता दें, यहाँ पर जो भी चीज़ें हो रही हैं इसका असर ग्लोबल तौर पर होता हुआ भी दिख रहा है और अब फिलिस्तीन को ऐसा लग रहा है कि और कोई भी नहीं बचा हुआ है जो उसकी मदद कर सके। जंग को एक महीने से ज़्यादा बीत चुका है। इस बीच एक बार फिर से फलस्तीनी राजदूत अदनान अबू अलहैजा ने भारत से मदद की गुहार लगाई है। इजराइल और हमास के बीच जारी जंग में जवाबी कार्रवाई में इजराइल जिस तरीके से गाजा पट्टी को निशाना बना रहा है, इस युद्ध में कहा जा रहा है कि अब तक 12,000 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं और यूएन यहाँ पर बार-बार सीज फायर की बात कर रहा है, लेकिन सीज फायर करने को तैयार नहीं है इजराइल। इजराइल यही चाह रहा है कि हर हाल में हमास खत्म हो बुधवार को भी एक स्पेशल सेशन यूएनएससी में लाया गया और इस प्रस्ताव में 12 देशों ने समर्थन किया कि हाँ, ये युद्ध रुक जाना चाहिए। अमेरिका, रूस और ब्रिटेन ने इस मतदान में हिस्सा नहीं लिया। आपको बता दें, नए प्रस्ताव में गाजा पट्टी में मानवीय मदद के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून के पालन के लिए मांग की गई और इसके अलावे बच्चों के लिए स्पेशल सिक्योरिटी की भी मांग की गई। पर यहाँ पर इजराइल किसी भी चीज को मानने को तैयार नहीं है। तो वहीं दूसरी तरफ युद्ध के बीच फलस्तीन के राजदूत अदनान अबू अलहेजा ने भारत को मदद के लिए बोला है। बुधवार को फलस्तीनियों पर अपनी चिंता व्यक्त करते हुए अबू अलहेजा ने कहा कि भारत को तत्काल युद्ध विराम का आह्वान करने के लिए अपनी ताकत का इस्तेमाल करना चाहिए। इंडिया टुडे से बातचीत के दौरान अलहेजा ने कहा कि इजराइल हमास युद्ध में मध्यस्थता की बात होनी चाहिए। फलस्तीनी राजदूत बोले कि उन्होंने कई बार भारत सरकार को फोन किया है। उन्होंने कहा है कि वो भारत से फिर से आग्रह करना चाहते हैं कि इजराइल हमास के इस युद्ध को तत्काल युद्ध विराम की तरफ बढ़ाया जाए। वैसे आपको बता दें, जिस तरीके से इजराइल चल रहा है, दुनिया पसोपेश में है कि ये खुद अरब देश इकोनॉमी की स्थिति की वजह से इस वक्त झगड़े के किसी भी मोड में नजर नहीं आ रहे हैं। और दूसरी बड़ी चीज ये है ना कि इजराइल सचमुच में ताकतवर है। इजराइल आप देखेंगे दुनिया की जितनी टॉप की संस्थानें हैं, अगर उसमें आप ढूंढेंगे तो ज़्यादातर आपको मिलेंगे यहूदी। हर एक प्लेटफॉर्म को आप देख लीजिए, आपको मिलेंगे यहूदी जो दिमाग से बहुत तेज होते हैं। और यही वजह है कि टेक्नोलॉजी हो या हथियार हो, इस पर ये बहुत ज़्यादा राज करते हैं। और इजराइल जैसे छोटे देश को हरा पाना मुश्किल हो रहा है इतने बड़े-बड़े दिग्गजों को। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है? क्या भारत को इस मामले में उतरना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।